गाइस, बताया जा रहा है कि दिसंबर 2021 में यूनियन एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री ने अनाउंस किया था कि ये अमेंड करेंगे वाइल्ड लाइफ एक्ट को, वन्य जीव अधिनियम में संशोधन करने के संबंधी योजना की घोषणा जो है वो की गई थी केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय द्वारा। और ऑलरेडी आपको बता दें गाइस कि वाइल्ड लाइफ एक्ट के अंदर अमेंडमेंट जो है वो ऑलरेडी कई बार हो चुके हैं। 1982 में हुआ, 1986, 1991, 1993, 2002, 2006, 2013, तो ऑलरेडी कई बार इसके अंदर अमेंडमेंट हुए हैं। तो क्या चेंजेस सामने प्रस्तावित किए गए हैं, प्रपोज किए गए हैं? तो अमेंडमेंट के अंदर बहुत सारे एरिया को कवर किया जा रहा है, मतलब कि जो वाइल्ड स्पीसीज जो होती है, जंगली जानवर प्रजाति जो हम लोग को देखने को मिलती है, उनके व्यापार से लेकर उनके ट्रेड से लेकर उनके जैसे कि जो प्रोटेक्टेड एरियाज में फिल्म मेकर जो है वो फिल्म बनाते हैं तो उसकी परमिशन तक, इवन जो इन्वेसिव स्पीसीज है, इन्वेसिव स्पीसीज क्या होती है समझते हो आप? आक्रामक प्रजाति, नाम से समझ में आ रहा है कि ऐसी कुछ प्रजातियां जो होती हैं वो आक्रामक होती हैं, जिन प्रजातियों के कारण आसपास की दूसरी प्रजाति का सर्वाइवल जो है वो मुश्किल में पड़ जाता है। तो ऐसी जो प्रजाति स्प्रेड होती है उनको कंट्रोल करना, मतलब काफी सारे एरियाज इसके अंदर अब ऐड किए गए हैं कि अगर किसी फिल्म मेकर को प्रोटेक्टेड एरिया में फिल्म बनानी है तो उसकी परमिशन से रिलेटेड पॉइंट्स मेंशन्ड है, राइट, प्रपोजल के अंदर। और जंगली जानवर जो है, वाइल्ड लाइफ वाइल्ड स्पीसीज वगैरह जो है, तो उसका अगर ट्रेड करना है, व्यापार करना है, तो उससे रिलेटेड प्रोविजन मेंशन है। तो काफी सारी चीज इसके अंदर और ऐड कर दी गई है। कुछ पॉजिटिव चीजों की बात करें गाइस तो बिल के अंदर पेनाल्टीज बढ़ा दी गई है, मतलब कि जिस क्राइम करने पर, वाइल्ड लाइफ क्राइम करने पर जो सजा जो होती थी पच्चीस हजार रुपए जुर्माने की होती थी, उसको बढ़ाकर एक लाख रुपए कर दिया गया है। एक नया और सेपरेट चैप्टर हम लोग को देखने को मिल रहा है जो प्रजातियां हैं उनके रेगुलेशन से रिलेटेड, कि जो भी प्रजाति जो है वो CITES की ट्रीटी के तहत हमें देखने को मिलती है, जिन पर इंटरनेशनल ट्रेड इन्वॉल्व होता है, तो उसको और बेहतर तरीके से रेगुलेट करने के लिए एक अलग सेपरेट चैप्टर जो है वो एक नया चैप्टर इन्होंने इंट्रोड्यूस किया है। और बिल के अंदर बैन किया गया है कि कोई भी व्यक्ति जो है वो बिना CITES अथॉरिटीज की प्रायर परमिशन के, यानी कि बिना CITES के परमिशन लिए किसी भी पर्टिकुलर प्रजाति को ना अपने पास रख सकता है, ना उसका व्यापार कर सकता है, ट्रेड कर सकता है, ना उसकी ब्रीडिंग करवा सकता है। और बिल जो है गाइस रिकॉग्नाइज कर रही है कि जो भी खतरे होते हैं इन्वेजिव एलियन स्पीसीज के कारण, तो उससे रिलेटेड जो है वो उसको रिकॉग्नाइज, खतरों को रिकॉग्नाइज करने का प्रोविजन भी शामिल किया गया। मतलब कि वही जो आक्रामक प्रजाति, विदेशी प्रजाति जो होती है, राइट, बाहर से आने वाली जो प्रजाति इंडिया के अंदर है जो आक्रामक है, कि उस प्रजाति के कारण जो है वो हमारे आसपास की जो प्रजाति है वहां पर जो रहती हैं उनको नुकसान, उनको खतरा होता है, तो ऐसी प्रजाति को रिकॉग्नाइज करने के पर्पस के लिए भी प्रोविजन इसके अंदर शामिल है।
बट कुछ चीजें इस बिल के अंदर मेंशन नहीं की गई हैं और उस बिल से जुड़ी कुछ चिंताएँ भी हैं। तो जिसके बारे में अगर बात करें तो बिल के अंदर रीजनल इन्वेसिव स्पीसीज का जिक्र नहीं है। रीजनल इन्वेसिव स्पीसीज मतलब क्षेत्रीय आक्रामक प्रजाति, मतलब ऐसी प्रजाति जो हमारी कंट्री की ही है, जो कि आक्रामक नेचर की है, मतलब कि जिस प्रजाति के कारण आसपास की प्रजाति का सर्वाइवल मुश्किल हो जाता है, राइट। तो इसके बारे में कोई भी चीज है वो मेंशन नहीं करी है नए Amendment के अंदर। और Amendment बिल के अंदर कोई भी सेपरेट शेड्यूल हम लोग को स्पीसीज का नहीं देखने को मिलता जो कि क्लासिफाई करे वर्मिन स्पीसीज को। वर्मिन स्पीसीज आप समझते हो क्या होता है? नाशक स्पीसीज, मतलब ऐसी प्रजाति जिस पर केंद्र सरकार जो है वो परमिशन दे सकती है उनके शिकार पर, या उनको जैसे कि होता है ना कि ऐसी कुछ प्रजाति जो है जिनकी हंटिंग जो होती है उसको अलाउ किया जाता है ऐसी कुछ प्रजातियों को। तो जैसे कि कई केसेस में हम लोग देखते हैं कि बंदर कि कई बार जो बंदर की प्रजाति जब बहुत ज्यादा जो है वो हो जाती है तो कई बार केंद्र सरकार कुछ कुछ एरियाज पर उनकी हंटिंग जो है वो अलाउ कर देती है, राइट। तो वो डिपेंड करता है कि वो प्रजाति जो है वो कितना नुकसान पहुँचा रही है उस चीज के ऊपर, राइट। और वैसे तो ये चीज इस, इसके विरुद्ध काफी ज्यादा एनवायरमेंटलिस्ट एक्टिविस्ट वगैरह हम लोग को देखने को मिलते हैं, हमेशा रहते हैं कि किसी प्रजाति को मारा ना जाए, बट कई बार उन प्रजाति के कारण ह्यूमन का सर्वाइवल मुश्किल में पड़ जाता है, ह्यूमंस को काफी ज्यादा तकलीफ होने लगती है, तो फिर ह्यूमन जो है वो मरवा देता है। तो ये एक इशू हम लोग को देखने को मिलता है वैसे ऐसा, क्योंकि देखो ह्यूमन के पास वो वेपन्स है, वो बंदरों के पास नहीं, अगर उनके पास होते या किसी प्रजाति के पास नहीं, उनके पास होते तो ह्यूमन को ही मार देते, है ना। तो वो एक बड़ी दिक्कतें हैं। तो और वैसे ही पूरा गेम जो है वो सर्वाइवल के ऊपर ही हम लोग को बेस देखने को मिलता है। तो इसके बारे में मतलब कि वर्मिन स्पीसीज के बारे में कुछ चीज मेंशन नहीं है, राइट, इस बिल के अंदर। इसके अलावा बिल के अंदर प्रपोजल रखा गया है शेड्यूल्स को लेकर, काफी सारे शेड्यूल्स के नंबर को कम किया जा रहा है, छह से चार शेड्यूल्स किए जा रहे हैं और रैशनलाइज करने के पर्पस के लिए लिस्ट को, यानी कि तर्क संगत बनाने के लिए, राइट। दो मेन सब्सटीट्यूट हम लोग को शेड्यूल के अंदर जो है वो देखने को मिल रहे हैं, राइट, जो कि स्पेसिफाई करेंगे प्रोटेक्टेड स्पीसीज को, राइट, गेटिंग इट। और इस बिल के अंदर जो ऑलरेडी मौजूद राज्य वन्यजीव बोर्ड है, state boards for wild life है, इनको समाप्त किया जाएगा। यानी कि ये बिल के अंदर बोल रहे हैं कि state board for wild life को हटा दो और इसकी जगह पर एक standing committee state board of wild life की, जिसको हेड करेंगे उस पर्टिकुलर स्टेट के फॉरेस्ट मिनिस्टर, और इसके अंदर दस मेंबर होंगे जिनको फॉरेस्ट मिनिस्टर नॉमिनेट करेंगे। तो ये कमेटी होने वाली है, मतलब कि एक कमेटी बनाने की बात कर रहे हैं, बोल रहे हैं कि state board for wild life को हटाकर एक कमेटी, स्टैंडिंग कमेटी जो है वो सेटअप की जाए। और आपको बता दें कि आज की डेट में state board for wild life जो है वो मैनेज करती है कि स्टेट लेवल पर जितनी भी वाइल्ड लाइफ जो हम लोग को देखने को मिलती है, यानी कि वन्यजीव जितने भी हैं, तो उनके संरक्षण के लिए, उनके कंजर्वेशन के लिए, उनको सुरक्षित रखने के लिए, उनके प्रोटेक्शन के लिए काम करती है state boards for wild life.
और स्टेट के चीफ मिनिस्टर जो होते हैं वो ये बोर्ड के हेड होते हैं और इस बोर्ड के अंदर 20 से भी ज्यादा मेंबर्स होते हैं जो स्टेट लेजिस्लेचर के हम लोग को देखने को मिलते हैं, राज्य विधानमंडल के होते हैं, कुछ एनजीओज के होते हैं, कुछ कंजर्वेशनिस्ट हम लोग को देखने को मिलते हैं, संरक्षणवादी यानी कि, राइट, रिप्रेजेंटेटिव होते हैं स्टेट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के और ट्राइबल वेलफेयर के, राइट। तो काफी सारे लोग इसमें शामिल होते हैं, 20 से भी ज्यादा लोग state board for, uh, wildlife के अंदर, uh, state board of wild life के अंदर, राइट। और जो अमेंडमेंट को अभी प्रपोज किया गया है इसमें बताया जा रहा है कि कमर्शियल सेल और परचेज जो है एलिफेंट्स का, हाथियों का सेल्स और परचेज, वो अब बैन नहीं किया जाएगा। अब ये एक बड़ी समस्या और चिंता वाली बात है कि अगर एलिफेंट्स के सेल और परचेज के ऊपर जो रोक अभी तक लगी थी, जो प्रतिबंध अभी तक लगा था, उसको ये लोग हटा रहे हैं, तो इसका सीधे सीधे मतलब है कि एलिफेंट की जो पॉपुलेशन जो है वो सीवियरली इंपैक्ट होगी। एलिफेंट का ट्रेड जो है, जो लीगलाइज जो होगा, उसके कारण से बड़ी दिक्कतें जो है वो एलिफेंट्स को हो सकती हैं, राइट। तो ये एक चिंता व्यक्त की जा रही है। और आपको बता दें गाइस कि 1972 में पार्लियामेंट जो है वो लेकर आई थी wildlife protection act, और wildlife protection act के अंदर हमें देखने को मिलता है कि स्टेट वाइल्ड लाइफ एडवाइजरी बोर्ड्स होती हैं जो कि रेगुलेट करती हैं कि वाइल्ड लाइफ वाइल्ड एनिमल्स और बर्ड्स जो हैं उनकी हंटिंग को, मतलब कि उनके शिकार को, राइट, रेगुलेट करने के पर्पस के लिए कि जंगली जानवरों और पक्षियों के शिकार के लिए नियम है इसके अंदर, राइट, जो कि ये बनाती है state wildlife advisory board. ये state wildlife advisory board जो है वो स्टैब्लिश करती है सेंचुरीज को और नेशनल पार्क को, पॉइंट टू बी नोटेड। ये रेगुलेट करती है कि वाइल्ड एनिमल्स का ट्रेड जो है और एनिमल प्रोडक्ट्स का और ट्रॉफीज का जो ट्रेड है वो किस प्रकार से होना है। फिर इसके अलावा पेनाल्टी भी लगाती है अगर कोई व्यक्ति कानून का उल्लंघन कर रहा है, wildlife protection act का उल्लंघन कर रहा है, तो उसके खिलाफ कार्रवाई करने के लिए भी state wildlife advisory board जो है वो नियम बताती है कि किस प्रकार से सामने वाले के विरुद्ध जो है वो कार्रवाई की जाएगी, राइट। और guys wildlife protection act 1972 के शेड्यूल 1 के अंदर जो भी स्पीसीज मौजूद हम लोग को देखने को मिलती हैं एंडेंजर्ड स्पीसीज, तो वो पूरी तरह से बैंड है इंडिया के अंदर, मतलब कि उनका ट्रेड वगैरह पूरी तरह से बैंड है। और हंटिंग स्पीसीज की बात करें तो ये शेड्यूल 2 के अंदर, शेड्यूल 3 और शेड्यूल 4 के अंदर हमें देखने को मिलती है, जिनको रेगुलेट किया जाता है लाइसेंसिंग के माध्यम से, जिनकी हंटिंग लाइसेंसिंग के माध्यम से रेगुलेट की जाती है। कुछ स्पीसीज जो है वो वर्मिन की कैटेगरी में है, शेड्यूल 5 के अंदर हम लोग को देखने को मिलती है, जिनको, जिनकी हंटिंग पॉसिबल है बिना किसी रिस्ट्रिक्शन के, बट फिर भी, अ, सरकार जो है वो उस पर भी ऑर्डर इंपोज जो है वो करती है। तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान में रखना है। और वाइल्ड लाइफ वार्डन और उनके जो स्टाफ होते हैं ये wildlife protection act को एडमिनिस्टर करते हैं, राइट। तो ये चीज आप थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। और wildlife protection act 1972 को 1982 में अमेंड किया गया था, जिसके अंदर इंट्रोड्यूस किए गए कुछ प्रोविजन जिसके तहत परमिशन दी जा रही थी कि कुछ वाइल्ड एनिमल्स को आप कैप्चर कर सकते हो, मतलब बंदी बना सकते हो, उनको ट्रांसपोर्ट कर सकते हो साइंटिफिक मैनेजमेंट के पर्पस के लिए, राइट, सिर्फ साइंटिफिक मैनेजमेंट के पर्पस के लिए। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिल रही है।
और इसके अलावा वाइल्ड लाइफ को और बेहतर तरीके से एडमिनिस्टर करने के पर्पस के लिए कुछ और बॉडीज का गठन किया गया, जैसे कि नेशनल और state board for wildlife, central zoo authority, national tiger conservation authority. तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। इसके अलावा वाइल्ड लाइफ से रिलेटेड कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन यानी कि संवैधानिक प्रावधान क्या क्या है, तो फोर्टी सेकेंड Amendment Act 1976 का है गाइस। इसके अंदर फॉरेस्ट और प्रोटेक्शन ऑफ वाइल्ड एनिमल्स और बर्ड्स को ट्रांसफर कर दिया गया था स्टेट लिस्ट से कंकरेंट लिस्ट के अंदर, मतलब कि वाइल्ड एनिमल से रिलेटेड कानून बनाने की शक्ति सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट दोनों के पास है, क्योंकि अब ये कॉन्करेंट लिस्ट के अंदर हम लोग को देखने को मिल रही है। पहले ये स्टेट लिस्ट का मतलब स्टेट सब्जेक्ट हुआ करती थी, स्टेट लिस्ट में थी। और आर्टिकल 51 ए जी की अगर हम लोग बात करें तो बताया जाता है कि ये फंडामेंटल ड्यूटी है हर एक सिटीजन की, हर एक नागरिक की, हर एक ना, नागरिक का मौलिक कर्तव्य है कि वो प्रोटेक्ट करे और इंप्रूव करे नेचुरल एनवायरनमेंट को, including forest and wildlife. तो हर एक नागरिक का मौलिक अधिकार है कि वो फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ को प्रोटेक्ट करे, राइट। तो ये चीज हम लोग को इसके अंदर देखने को मिलती है। इसके अलावा आर्टिकल 48 ए की बात करें जो कि directive principle of state policy है, ये कहती है कि स्टेट जो है इसे कार्य करना चाहिए एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने और इंप्रूव करने के लिए, और फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ जो हमारी कंट्री की है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए, उसको सेफगार्ड करने के लिए स्टेट को कदम उठाने चाहिए, राइट। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिलती है। तो ये था गाइस पूरा ओवरऑल टॉपिक। उम्मीद करता हूं कि ये टॉपिक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा।